आज हम लोग शुरू कर रहे हैं जो है कि आपका प्रश्नावली शुरू किया जा रहा है। प्रश्नावली जो है कि आपका 1.1 है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, प्रश्नावली आपकी शुरू हो रही है। प्रश्नावली जो है 1.1 है, ठीक है ना। प्रश्नावली 1.1 का प्रश्न नंबर एक चल रहा है, जिसमें से आपके कई प्रश्न दिए गए हैं, जो कि मैं प्रश्न नंबर एक का पहला क्वेश्चन मैं लिया हूँ। यहाँ पे दे रखा है कि चार छः आठ का सत्रहवां पद क्या होगा। फ्रेंड्स, इसके जो है कि पिछले वाले वीडियो में हम लोग पढ़े थे कि बेसिक चीज़ें हम लोग पढ़े थे, उसमें जो है कि किसी भी श्रेणी का योगफल जो फाइंड करना होता है तो कैसे निकालेंगे, या किसी भी श्रेणी का जो है कि आप जो है कि वहाँ पद यदि निकालना होगा, पच्चीसवां पद, बीसवां पद यदि वहाँ पद यदि पूछता है तो कैसे फाइंड करेंगे। और अभी तक आप उसे नहीं देख पाए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाकर आप वहाँ से पहले उस वीडियो को देखिए ताकि हर एक चीज़ें आपको समझ में आती रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें हम लोग जो है कि प्रश्नों का सोल्यूशन करेंगे। हम लोग तो इसके पिछले वाले वीडियो में एग्जाम्पल भी समझे हैं और फार्मूला को भी समझे हैं। फार्मूला कौन सा जो है फार्मूला किस समय उपयोग में लाया जाएगा, कहाँ पे क्या होता है, किस समय किसका वैल्यू हम लोग फाइंड करते हैं, सब कुछ हम लोग जो है कि उसमें पढ़े थे। लेकिन हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन में पहला क्वेश्चन मैं सोल्यूशन कर रहा हूँ। देखिए ये आपका फार्मूला रखा गया है, जो भी मैं क्वेश्चन सोल्यूशन कराऊंगा इसी फार्मूले पे हम लोग सोल्यूशन करेंगे, ठीक है ना। तो ये आपका फार्मूला है। कह रहा है कि यदि किसी भी श्रेणी का प्रथम पद ए, यानी कोई भी आपकी श्रेणी दी गई है तो उसका यदि प्रथम पद ए, जो प्रथम पद होता है वह ए का वैल्यू होता है, तथा सार्वंतर डी, जो उनके बीच, जो उनके संख्याओं के बीच जो है कि आपका अंतर जो मिलता है वह डी इंडिकेट करता है, ज्ञात हो, यानी कि ये चीजें दो ज्ञात हो तब यनवा पद के लिए फार्मूला आप लगा सकते हैं। टी एन बराबर होता है A plus N minus one into D. देखिए जिस तरह से मैं ये क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा, इस क्वेश्चन को जिस तरह से सॉल्व किया जाएगा सेम प्रोसेस आपका सभी प्रश्नों का चलेगा, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। इसका सत्रहवां पद पूछ रहा है ना, तो इसमें देखिए मैं सोल्यूशन करा रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें आपका प्रथम पद देखिए, प्रथम पद, प्रथम पद आपका ये होता है, तो प्रथम पद ए बराबर कितना मिला है आपका चार, प्रथम पद चार है। इनके बीच सार्व अंतर देखिए, सार्व अंतर, और सार्व अंतर आपका डी होता है ना, तो सार्व अंतर बी डी, यानी कि इनके बीच अंकों के बीच जो है अंतर कितने कितने का है। देखिए आगे वाले में से पीछे वाले घटाइए, टी वन होता है, टी टू, टी थ्री, ऐसे मानते हैं ना। तो ये आगे वाले में से पीछे वाले, यानी कि छह में से आप चार घटा लीजिए, छह में से चार, तो आपका कितने का अंतर है, दो का। आठ में छह घटा देंगे, आठ में से छह तो कितने का, दो का, यानी कि हमेशा जो लगातार है आपका सार्व अंतर कितने का है, दो का है। तो सार्व अंतर कितना हो गया, दो। तो आप ऐसे हटाएंगे और सार्व अंतर कितना लिख देंगे, सिर्फ दो। इतना कंफर्म है। सत्रहवां पद, तो यहां पर मैं लिखता हूं सत्रहवां पद। तो सत्रहवां पद आपका फार्मूला कहता है कि फार्मूला पहले रख लेता हूं मैं, टी एन बराबर होता है a plus n minus one into क्या डी। नंबर कितना है, सत्रह नंबर पूछ रहा है ना कि सत्रह नंबर का पद कौन सा होगा, तो ये आपका एन बराबर दे रखा है सत्रह, एन बराबर कितना दे रखा है सत्रह, यानी कि एन का जो मान है सत्रह है, तो यहाँ पर हो जाएगा टी सत्रह is equal to ए, प्रथम पद कितना है चार, नंबर कितना है आपके सत्रहवां नंबर पूछ रहा है ना, माइनस वन इंटू डी, सार्वंतर कितने का है दो का, तो आपका टी सत्रह बराबर हो जाएगा चार प्लस सत्रह में से एक घटा दीजिए कितना हो जाएगा सोलह गुणे दो, ये आपका हो जाएगा चार प्लस सत्रह, सोलह दूना के बत्तीस हो जाएगा, यानी कि टी सत्रह आपका हो जाएगा, यहाँ से टी सत्रह बराबर हो जाएगा आ, ये आपका कितना हो जाएगा छत्तीस, यानी कि जो सत्रहवां पद होगा इस श्रेणी का, इस समांतर श्रेणी का जो सत्रहवां पद होगा ना, सत्रहवां पद आपका कितना होगा छत्तीस होगा, ठीक है। यानी कि ये जो आपकी श्रेणी रखी जा रही है चार छः आठ, ये श्रेणी यदि ऐसे क्रम से हम लोग रखते हैं तो जो सत्रहवां वाला पद मिलेगा, यानी सत्रहवां नंबर का जो पद मिलेगा आपका कौन सा होगा छत्तीस होगा। ये रहा आपका क्या आंसर। तो मेरे प्रिय छात्रों उम्मीद होगी ये आपको अच्छी तरह समझ में आ गया है। चलिए हम लेकर चलते हैं आपको अब इसका दूसरा जो ऐसे सोल्यूशन करते हैं, दूसरा में कैसे आपको सोल्यूशन करना है गौर से समझिए, ऐसे ही सेम आपका प्रोसेस चलेगा दूसरे में भी। चलिए देख लेते हैं दूसरा का सोल्यूशन क्या होगा, ठीक है। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर अपने दोस्तों में जरूर कर दीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आते हैं प्रश्न नंबर दो, इसका जो है क्वेश्चन नंबर वन का दूसरा देखते हैं कि दूसरा में आपसे क्या पूछ रहा है। तो बात करते हैं प्रश्न नंबर एक का दूसरा जो है सोल्यूशन कैसे करना है। देखिए ये जो आपकी श्रेणी दी गई है एक एक बटा में दो, स्क्रीन पे भी क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा होगा, स्क्रीन पे इंडिकेट किया जा रहा है क्वेश्चन, आप लोग अपने बुक से मिलाते चलेंगे। एक जो है एक बटा में दो है, जीरो माइनस एक बटा में दो का पंद्रहवां पद, अब इसका कौन सा पद निकालना है, पंद्रहवां पद आपको फाइंड करना है, यानी कि नंबर जो है पंद्रहवां नंबर का जो पद होगा आपका कौन सा होगा वही आपको निकालना है। चलिए शुरू कर लेते हैं। प्रथम पद आपका कितना है वन, सार्वंतर यानी कि आगे वाले में से पीछे वाले को घटा दीजिए, ठीक है। तो आपका एक बटा दो में से घटाना है कितना माइनस वन, देखिए दो एकम दो और दो ये माइनस हो जाएगा, यानी कि मैं विस्तार से कर दे रहा हूँ, दो एकम दो हो जाएगा पूरे का बट्टा दो, दो में से घटा माइनस एक बटा में क्या दो, फिर जीरो में से इसको घटाएंगे तो ये हो जाएगा जीरो माइनस घटाना है एक बटा में क्या दो, जीरो है तो जीरो से कुछ नहीं मतलब है, एक बटा में कितना हो जाएगा दो, यानी कि सार्वंतर हर बार आपका निकला माइनस एक बटा में कितना दो। कंफर्म है फ्रेंड्स, आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा है। चलिए यानी कि सार्वंतर माइनस एक बटा में दो निकल गया ना। अब देखिए पंद्रहवां पद, कौन सा पद, पंद्रहवां पद निकालेंगे तो नंबर आपका कौन था है पंद्रह नंबर पूछ रहा है ना कि पद को कितना होगा, तो फार्मूला कहता है कि टी एन बराबर a plus n minus one into क्या डी, फार्मूला में रख दिया वहां पद के लिए। अब यहां से टी नंबर कितना है पंद्रह, यानी कि टी पंद्रह आपसे पूछ रहा है, ए ए का वैल्यू कितना है फ्रेंड्स वन प्लस नंबर कितना है पंद्रह माइनस वन इंटू डी, सार्वंतर कितना है आपका माइनस एक बटा में दो।
यहाँ से हो जाएगा एक प्लस इसका जो है कि पंद्रह में से एक घटाएंगे तो आपका चौदह हो जाएगा गुणे माइनस एक बटा में कितना दो, दो से कटा दिए दो सते चौदह, सात हो गया। अब एक हो जाएगा प्लस, प्लस से माइनस में गुणा आपका माइनस, ये मैं हटा दे रहा हूँ, ठीक है, माइनस सात एकम कितना हो जाएगा सात, और सात में से एक घटा दीजिए माइनस छः, यानी कि जो इस श्रेणी का पंद्रहवां पद होगा आपका कितना निकलेगा माइनस छः। ठीक है फ्रेंड्स, आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया है। ठीक है, तो ये आपका दूसरे का रहा। तो इसी तरह से हम लोग बढ़ते हैं, जो तीसरा है, तीसरे का सोल्यूशन जो है कैसे करना है, देखिए इसका तीसरा क्वेश्चन, आ, पहले का प्रश्न नंबर पहले का तीसरा, ठीक है ना। देखिए सेम प्रोसेस आपका ऐसे ही चल रहा है, सभी का सोल्यूशन हम लोग लगभग ऐसे ही करते चलेंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर इसका पहले का तीसरा। चलिए बहुत ही मजेदार क्वेश्चन आ गया है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, करें कि यनवा पद आपको फाइंड करना है। श्रेणी क्या दी गई है, वन बटा में N square comma one plus N square बटा में एन स्क्वायर है, plus one plus two N square बटा में एन स्क्वायर है। तो करें कि यनवा पद क्या होगा, तो यनवा पद के लिए यही ना फार्मूला है, बस इसी फार्मूले को रखना है और ए और डी का मान आपको फाइंड कर, जो है कि पुट कर देना है, तो आपका कितना होगा। ठीक है, चलिए तो वहाँ पद निकालने के लिए बहुत सिंपल फार्मूला, ये सिर्फ वहाँ पद के लिए फार्मूला है, वहीं पद आपसे पूछ रहा है, तो सिर्फ आपको ए और बी का, ए, ए और डी का मान निकालना, ठीक है ना। चलिए प्रथम पद ए, प्रथम पद कितना है वन बाई एन स्क्वायर, प्रथम पद हो गया। सार्वंतर आगे वाले में से पीछे वाले को घटाइए, यानी कि ये आगे वाला दूसरे में से, यानी कि वन प्लस एन स्क्वायर बटा में एन स्क्वायर है, घटाना है पहले वाले को, यानी कि वन बटा में क्या एन स्क्वायर। ठीक है, देखिए दोनों का हर समान है तो अंश वाले को घटा दीजिए, तो यानी कि दोनों का हर समान है तो ये हो जाएगा एन स्क्वायर, ये है वन प्लस एन स्क्वायर और ये माइनस हो तो माइनस कितना हो जाएगा वन। ठीक है, अब देखिए वन से वन क्या हुआ कट गया, तो ये आपका बच गया एन स्क्वायर बटा में एन स्क्वायर, एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कट गया कितना वन, यानी कि जो सार्व अंतर है इनके बीच का जो अंतर है आपका फ्रेंड्स आपका कितना है एक, सार्व अंतर कितने का है एक का। ठीक है, कंफर्म है। अब चलिए आइए युवा पद, यनवा पद, तो यनवा पद फाइंड करेंगे तो यनवा पद के लिए फाइंड करने के लिए फार्मूला कहता है कि टी एन बराबर आपका हो जाएगा A plus N minus one into क्या डी, इतना कंफर्म है ना। चलिए तो ए का मान कितना है one by N square plus N के जगह पे एन है माइनस वन इंटू सार्व अंतर कितना है वन, इतना कंफर्म है। वन से मल्टीप्लाई कर देंगे यही हो जाएगा ना, ये आपका हो जाएगा वन प्लस एन स्क्वायर से इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यह हो जाएगा N minus one, N square से वन में करो, करेंगे तो एन स्क्वायर बटा में क्या एन स्क्वायर, यानी कि टी एन यानी कि एनवा जो पद है आपका इतना होगा। ठीक है, आपको अच्छी तरह से प्रत्येक चीजें समझ में आ रही है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं चार नंबर पे कि इसका चौथा नंबर जो है आपका सोल्यूशन कैसे किया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अपने बुक से आप लोग सभी चीजें मिलाते रहेंगे, ठीक है ना। चलिए आते हैं चौथे नंबर पे कि चौथा नंबर कैसे सोल्यूशन कराया जाएगा। तो देखिए चार नंबर को, ठीक है, देखिए कहीं गुणा भाग में मिस्टेक ना हो, आप लोग मिलाते चलेंगे भाई।
देखते हैं चौथा नंबर क्या कह रहा है। चार नंबर कह रहा है कि श्रेणी में three A minus B four A, मैं लिख लेता हूं, ठीक है, का छठवां पद। चार नंबर कह रहा है कि थ्री ए माइनस बी है, दूसरा है फोर ए, इसमें का तीसरा पद आपका दिया है फाइव ए प्लस क्या बी, ठीक है। क्या कह रहे छठवां पद, चौथा पद निकालना है। छठवां पद पूछ रहा है कि आपका छठवां पद क्या है, three A minus B, four A, five A plus B का छठवां पद क्या होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपको अच्छी तरह सभी चीजें समझ में आ रही है, ठीक है ना। देखिए तो इसका हम लोग छठवां पद निकालेंगे। तो छठवां पद कैसे फाइंड करेंगे जरा गौर से समझिएगा। तो छठवां पद के लिए फार्मूला क्या है, वहां पद के लिए फार्मूला तो सेम आपका यही है। छठवां पद पूछ रहा है तो आपको सबसे पहले ए पता होना चाहिए। ए पहला पद क्या है, थ्री ए माइनस बी, ठीक है। सार्वंतर, इनका अंतर निकालिए आगे, यानी कि दूसरे में से, यानी कि चार में से घटाए, चार में से घटाएंगे आप थ्री ए माइनस बी। देखिएगा घटाना है तो इसके आगे वाले में दो पद आ रहे हैं तो आप कोष्टक लगा लेंगे पहले, ठीक है ना। इसके बाद कोष्टक को तोड़ लीजिए, ये हो जाएगा चार ए माइनस थ्री ए और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस बी। चार में चार ए में से थ्री ए घटाइए, आपका हो जाएगा ए प्लस क्या, इतना कंफर्म है, ये आपको समझ में आ रहा है, यानी कि ए प्लस कितना हो गया बी, ठीक है ना। अब इसके बाद छठवां पद, छठवां पद, छठवां पद पूछ रहा है तो यानी कि नंबर कितना है छह, छठवां नंबर पूछ रहा है ना कितना होगा, तो यानी कि नंबर ऑफ छह हो गया। फार्मूला का आता है कि टी एन बराबर होता है ए प्लस कोष्टक में एन माइनस वन इंटू क्या डी। चलिए नंबर कितने हैं, एन की जगह पे छह, ए प्रथम पद क्या है थ्री ए माइनस बी, इतना ठीक है प्रथम पद प्लस हो जाएगा एन माइनस वन, नंबर है ना, नंबर कितना है छह, इंटू डी, सार्वंतर कितने का है ए प्लस बी, ठीक है। इतना कंफर्म है आपको समझ में आ रहा है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद टी सिक्स बराबर हो जाएगा थ्री ए माइनस बी। इसके बाद देखिए पाँच में से एक हटाइए, छः माइनस वन है ना, तो नहीं छः में से एक हटाएंगे तो पाँच होगा। अब पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो प्लस पाँच ए और प्लस पाँच बी, ठीक है। यहाँ पर आपका हो जाएगा टी सिक्स बराबर हो जाएगा ए ए, तो ये हो जाएगा पाँच और तीन पाँच और तीन कितना हो जाएगा, पाँच तीन आठ हो जाएगा, आठ ए, और ये आपका हो जाएगा पाँच में से बी घटेगा तो ये आपका हो जाएगा माइनस चार बी। इतना समझ में आ रहा है ना, ये समझ में आ रहा है। इसके बाद आपका ये प्लस होगा, ये पाँच बढ़ा है ना, पाँच बी में से ये घटाएंगे तो प्लस पाँच, यानी कि जो छठवां नंबर होगा पद आपका होगा आठ ए प्लस चार बी, ये रहा आपका क्या आंसर, ठीक है। यानी कि छठवां जो नंबर है आठ ए प्लस चार बी आपका होगा। ये समझ में आ रहा है अच्छी तरह से। तो ये रहा प्रश्न नंबर चार तक, पहले का जो है चार तक के सोल्यूशन। और पांचवा जरा देखते हैं कि पांचवे का सोल्यूशन आपको कैसे करना है। तो पांचवा आप समझ लीजिए, इसका पांचवा क्वेश्चन का क्या रहा है देखिए, आ, इसका पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि आ, मैं इसे ले लेता हूँ, ठीक है। चलिए तो इसका पांचवा देखते हैं। हाँ, पांचवा का रही दसवां पद इसमें फाइंड करना है, तो पहले मैं लिख लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से ये आपको अच्छी तरह समझ में आया, ठीक है ना। चलिए इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं पांचवे पे। ये तो सब वही वैसे ही रहेगा। पांचवे का कह रहा है कि माइनस एक बटा में दो, और इसके बाद एक बटा में दो दे रखा है, तीन बटा में दो दे रखा है, इसके बाद डैश डैश का चौथा पद निकालना है भाई, दसवां पद, चौथा पद, दसवां पद ज्ञात कीजिए कि आपको दसवां पद जो है आपका कितना होगा। सबसे पहले क्या क्या फाइंड करना है हम लोग को अच्छी तरह समझ, समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम लोग को फाइंड करना है दसवां पद के निकालने के पहले ए चाहिए, इसके बाद सार्वंतर चाहिए ना, इसके बाद आसानी से हम लोग फाइंड कर सकते हैं। तो ए प्रथम पद आपका कितना है माइनस एक बटा में दो, सार्वंतर आगे वाले में से पीछे वाला घटाइए, यानी कि एक बटा दो है आगे वाला, इसके पीछे वाला ठीक कितना है माइनस, घटाना है माइनस होता है, और देखिए माइनस है तो घटाना है ना, माइनस लगा दिए। इसके बाद इसका जो वैल्यू है माइनस एक बटा में क्या है दो, इसके बाद यह हो जाएगा एक बटा में दो, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस एक बटा में, दोनों हर समान है, दोनों हर समान है, अंशों को जोड़िए, एक एक कितना हो जाएगा दो बटा में दो इजिकल टू कितना हो जाएगा वन। ये सार्वंतर कितना हो गया आपका एक, ठीक है, ये समझ में आ रहा है ना। चलिए इसके बाद वहां के लिए फार्मूला ये होता है आपका, तो दसवां पद के लिए फार्मूला देखिए, यहां पर हो जाएगा दसवां पद, चौथा नंबर पूछ रहा है दसवां नंबर ना, कि दसवां नंबर जो है पद आपका कौन सा होगा, दसवां नंबर का पद, तो फार्मूला कहता है कि टी एन बराबर हो जाएगा A plus N minus one into D. Number कितना है दस नंबर का पूछ रहा है, ए पहला पद माइनस एक बटा में दो प्लस, ठीक है, नंबर कितना है? दस माइनस वन इंटू सार्वंतर कितने का है? एक का, माइनस एक बटा में दो प्लस दस में से एक घटेगा नौ होगा, नौ एकम नौ, ये आपको हो जाएगा क्या? माइनस एक बटा में, माइनस एक, नौ दूनी अट्ठारह प्लस अठारह बटा में कितना हो जाएगा? दो। इतना कन्फर्म है। अठारह में से एक घटा दीजिए, आपका सत्रह बटा में कितना हो जाएगा? दो। डिवाइड कर दीजिए तो दो अठे सोलह, यानी कि आठ सही एक बटा में कितना? दो। ये रहा आपका आंसर। यानी कि जो मेरे प्रिय छात्रों आपका जो टी टेन होगा, यानी कि जो दसवां पद होगा ना, इस श्रेणी का दसवां पद यदि फाइंड करते हैं तो आपका होगा आठ सही एक बटा में दो। आपको ये कंफर्म है, अच्छी तरह समझ में आ रहा है ना, यानी कि ये रहा आपका क्या आंसर। जो भी मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ आपको अच्छी तरह से उम्मीद होगी ये समझ में आ रहा है स्टेप बाय स्टेप कि कैसे जो है कि सोल्यूशन कराया जा रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, और हाँ यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते जाएं। चलिए बढ़ते हैं इसी तरह से प्रश्न नंबर पाँच हुआ। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें थोड़ा आपका चेंजिंग हो गया है। इसमें जो है कि हम लोग स्टार्टिंग से हम लोग निकाल रहे थे बीसवां पद, पच्चीसवां पद, यनवां पद स्टार्टिंग से, लेकिन इसमें कह रहे हैं कि यदि अंत से हम लोग चलते हैं तो अंत से जो है कि आपका बारहवां पद क्या होगा। तो अंतिम से यदि बारहवां पद पूछता है, यानी कि अंतिम से आपको यनवां पद यदि फाइंड करना होता है तो उसके लिए फार्मूला देखिए, अंत से यनवां पद, ठीक है, के लिए सूत्र, ठीक है, यानी कि यन अंत से जो है कि हम लोग यनवा पद यदि निकालते हैं तो उसके लिए सूत्र क्या होता है, देखिए टी एन बराबर होता है L minus N minus one into D. ये मैं जो है कि आपको जो है कि जब भी आ, हम लोग आ, जो है कि स्टार्टिंग किए थे पहले वीडियो में, तो पहले वीडियो में हम लोग सब कुछ पढ़े थे कि जो अंतिम है, अंतिम से यदि पूछता है यनवा पद तो उसके लिए फार्मूला आपका ये होता है। हम लोग बेसिक में पढ़े भी थे, ठीक है। यदि पहला वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो आपको ये समझ में आएगा भी नहीं, ठीक है, क्योंकि हम लोग पहले वीडियो में हम लोग जो है कि ये फार्मूला भी हम लोग देखे थे और कैसे जो है कि आपका जो है कि हल किया जाएगा वो भी आपको बताया गया था, ठीक है ना। तो चलिए अंत से यदि अनुवा पद पूछता है तो आप ये फार्मूला अब लगाएंगे। तो इसमें क्या क्या पता होना चाहिए, अब देखिए आपको अंतिमा पद पता होना चाहिए और एन का मान और डी का मान, लेकिन ए प्रथम पद आपको पता नहीं होना चाहिए। तो वही जो है ना अंतिमा पद आपका प्रथम पद का काम कर रहा है, ठीक है। अंतिम से लेंगे तो अब तो यह अंतिम से ऐसे चलेंगे तो आपका ये पहला पद ही काम करेगा ना। तो अब चलिए यहां पर हम लिखते हैं कि अंतिम पद, यहां पर अब हो जाएगा अंतिम पद, अंतिम पद, अंतिम पद कितना है छियासी, जो कि आपका काम करता है किसका, एल का। और सार्वांतर इनका अंतर, इनके बीच अंतर कितने का है, चलिए अंतर उसी तरह से फाइंड कर लीजिए। छह माइनस दो बराबर कितना हो जाएगा चार, अंतर कितने का है चार का है, ठीक है फ्रेंड्स। आपको ये अच्छी तरह समझ में आ रहा है ना, यानी पहले में से दूसरे घट, पहले दूसरे में से पहले घटाइए, तीसरे में से दूसरे घटाइए, चौथे में से तीसरे घटाइए, छठवें में से पांचवें को, यानी कि आगे वाले में से पीछे वाले को क्या करना है, घटाना है। तो सार्वांतर आपको कितना मिला चार, ठीक है। चलिए अंत से बारहवां पद फार्मूला मैं लिखता हूं, अंत से बारहवां पद। तो अंत से बारहवां पद के लिए फार्मूला नंबर आपका बारह का आ रहा है ना, नंबर कितने हैं बारहवां, यानी अंतिम से नंबर बारह, बारह नंबर पे आपका कौन सा पद पड़ेगा वो पूछ रहा है। तो अंत के लिए आपका फार्मूला कहता है कि टी एन बराबर होता है L minus N minus one into क्या डी। तो अब चलिए टी एन का वैल्यू कितना है बारह अंतिम से, एल अंतिम कितना है छियासी माइनस नंबर कितने हैं बारह माइनस वन इंटू सार्वंतर कितना है चार। ये आपका हो जाएगा छियासी माइनस बारह में से एक हटाइए ग्यारह मल्टीप्लाई कितना चार, तो ये हो जाएगा छियासी माइनस ग्यारह चौक चौवालीस हो गया। तो ये आपका हो जाएगा छः में चार घटेगा दो, और ये हो जाएगा आठ में चार घटेगा चार, यानी कि अंतिम से यदि बारहवां पद की बात की जाए, कहाँ से अंतिम से, ये आंसर आपका रहा। यानी कि हम लोग अंतिम से यदि बारहवां पद निकालते हैं कि जो अंतिम से यदि लिया जा रहा है, यानी कि ये अंतिम से यदि हम लोग, यानी कि ये आपका अंत से यदि चलते हैं हम लोग आगे तरफ, अंतिम से यदि इधर चलते हैं तो उसका जो बारहवां पद होगा आपका कितना होगा बयालीस होगा। यानी कि अंतिम से बारहवां पद मान, मान जो है फाइंड हुआ आप कितना बयालीस, ये आपका आंसर फाइंड हुआ। तो आपको जो भी मैं क्वेश्चन सोल्यूशन कराया हूँ, छह प्रश्नों का मैं, छह जो है प्रश्न यहाँ पर सोल्यूशन कराया हूँ आपको, छह का जो है उम्मीद होगी फ्रेंड्स आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है कि कैसे जो है कि इसका सोल्यूशन करना है, ठीक है। तो इसमें और जो है कि दो बच जा रहे हैं, इनका जो है कि अगली वीडियो में सोल्यूशन कराऊंगा, उसमें प्रश्न नंबर दो का भी सोल्यूशन कराया जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी तक का यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते जाएं, और अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि जब भी वीडियो आपके लिए नई अपलोड की जाए आपको समय से नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।